वो भी यह दिखे आपको लाइब में दिख रहोगा क्यामरे में की इस तरह से कुत्ते का भी बच्चा कुत्ता अंदर आ जा सकता है विद्याले में छुट्टी होने के बाद कार्याले का दर्वाजा खुला छोड़ कर चले शिक्षग सरकारे विद्याले में अनियमित्ता को लेकर कई मामले देखी होंगे लेकिन एक मामला इन सबसे अलग है बात कर रही है प्रखंड के अंतरगर बड़ी मकनपूर मध्य विद्याले में छुट्टी होने के बाद कार्याले के दर्वाजा खुला छोड़ कर जिम्मिवार शिक्षग घर चल दिये वहीं जब शाम को कुछ बच्चे ग्राउंड के अंदर खेलने गए तो कार्याले का खुला गेट देखकर आसपास में जानकारी थी उसके बाद ग्रामीन लोग विद्याले परिसर पहुचे ग्रामीन बुद्धी जीवियों के द्वारा कार्याले के सुरक्षा की गई ग्रामीनों ने बताया कि खुले कार्याले में सभी कागजात थे टेबल पर नामांकर रजिस्टर चात्र उपस्तिती पंजी सहित कई महतपून दस्तावेज रखे थे कार्याले के गेट खुले रहने पर अंदर जाकर कागजात की चोरी भी हो सकती थी ग्रामीनों ने बताया कि शिक्षक की घोर लापरवाही है इस्ते पहले भी इसी विद्याले में बच्चों के खाने के बाद कुत्ते द्वारा प्लेट चाटने का मामला सामनी आया था विद्याले के प्रभारी ने बताया कि भूलवश जल्दबाजी में गेट खुला छोड़ कर चल दिये जिसमें ग्रामेणों के द्वारा सूचना मिलने पर देरशाम आकर गेट बंद किया गया मामले का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल था जिस पर लोग अपनी प्रतक्रिया देकर वीडियो को शेयर कर रही थी सिख्षा के मंदिर बिध्याले में लगातार आपने लापरवाही और विविल प्रकार के मामलों को देखा होगा और बिहार के कई ऐसे सकूलों की भी इस्तिती को देखी योगी लेकिन आज इस स्कूल के गेट पर हम खड़े हैं ये बिहार का एकलावपा स्कूल है जहां कि कुछ दिन पहले बच्चे के खाने वाले मध्यान भोजन के प्लेट को कुट्टे द्वारा चाटा जाने वाला वीडियो वाइरल हुआ था इसके बाद भागलपूर के जिला सिच्चा पदाधिकारी ने इस पर संग्यान लेते हुए कारवाई की थी हलांकि उसका जांच रिपोर्ट आया क्या हुआ नहीं हुआ इसके बारे हम बात नहीं करेंगे लेकिन एक दूसरा मामला आया है और उसके बाद से यह विद्याले प संध्या स्कूल में सारे सिक्षक और हेड्मास्टर साब मौझूद थे और स्कूल की छुटी होने के बाद बच्चे चले गए टीचर भी चले गए और कारियाले का गेट भी खुला रह गया सारी कागजात जितनी भी विद्याले की हैं चाहे वो नामांकन पंजी हो या उप अब इसे नजर अंदाज कहें या आप पर रिपन करता है लेकिन बहुत बड़ी चीज जो नजर आई यह खुले होने के बाद जब बच्चे कुछ बच्चे यह जो ग्रील आपको भी दिख रहा है यह किसी तरह एक बास के सारे खड़ा हुआ है और इसी के अंदर कुछ का इसके बाद उन्होंने ग्रामिनों को सूचना दी और ग्रामिन पहुंचे और उसके बाद ताला बंध किया गया है जो लगम आफ बजे रातनी में हो जहां कि बात्चित करेंगे क्या है कि शोटी सी लापरवाही लाकों बच्चों की जिन्दगी के साथ खिलवार हो जाता क्योंकि अगर रजिस्टर चोरी होती अगर किसी भी तरह का क्योंकि आप जहां तक ही बताते चलें कि गोपालपूर प्रकंड में भी बिभिन बिद्यालेओं में चोरी की घटनाय आये कई तरह की चोरी हुई है लेकिन यहां इतनी आपरवाही देखने को मिली है विद्याले के सिक्षा समीती के अध्यक्ष शुमीत कुमार जी और जनपरतिनीधी भी है शुमीत जी कैसे क्या हुआ और कैसे गेट खुला रहा गया और क्या-क्या चीज थी अंदर हम तो यहां पर बच्चे सब खिलने गराए हुए थे और जो हमें घर पे गया और बुलाया के से सिसर ऑफिस का करियाले का दर्वाजा दोनों खुला हुआ है हम आये तो देखे दोनों दर्वाजा खुला हुआ था अंदर में सारे रजिटर पड़े हुए थी इसमें कि नमंकन सूची वला रजिटर था उपर से थी पंजी थी और जो भी स्कूल के आगजाद होते हैं सभी परे हुए तो इसमें तो हमारे गाउं के बच्चे की भविस्थ था इसलिए हम इसमें इंटर्फेर किये और हम अपने घर से तलाला करके फिसमें गेट में लगा दिये तो उसके बाद हम सिक्षक को सुचना दिये इस पर सिक्षक अब शुबार करके गरामनों के शहयोग द्वारा इसको तलाख खुला गया है मतब जिस समय आपने देखा था स्कूल को दोनों गेट खुला हुआ था तो क्या आपने अंदर जहंक के देखा था आपने वीडियो भी बनाया है और अंदर में सारसमान सब यूभी पढ़ा करके देते यहां के पदारिकारी से पहले भी वीडियो हुआ बैधिय प्रकारे से चापने वादारा था उसमें करवाई भी थी और उसमें जो है जांच के लिए भी आदिया गया था अब या आप क्या कहना चाहेंगे अपने बच्चों के जिंदगी से खिलवार का एक लापरवाही था परदादीकारी को आप क्या सूचना तरी को इस पर अस्तर से इनकी जाए और फरा हमारे गौँगे बच्ची का भविस्ट को देखते हुए करेंगे बच्चे का खिलेगा जो भी समान है सारा चीज तो उसी के अंदर है सरकार वहां से देती है यहां के देंगे बाद में की मिला ही नहीं है करेंबोर्ड है बाकी बच्चे का खिलेगा जो भी समान है सारा चीज तो इसी जगा उपलवद है ओफिस के अंदर रखा जाता है लेकिन आगे भी हुआ था कुत्ते वाला काहनी उसमें भी माफी मांग लिए अब माफी का कोई सीमा होता है सर ना ग्रामी ने आके ताला खुलवा दिया मैंगेट बन था तो चलो ठीक अंदर चले गए आपकी हाजरी बन रही है आप एक लाग देर लाग रुपे ले रहे हो सरकार से किस चीज का ले रहे हो ताला भी लेंग लगा सकते कौन लगाएगा कभी रसोई में जाई है तो वहां बोलेगा कि ठीका चना तीन किरो कर देर किलो है कभी चावल जा रहा है कभी रसोई के लेके जा रहा है इस चीज का कोई समाधान तो हौन अच्छी न शर आते है सर लोग आते है देखे कुछ मिला नहीं मिला कहोनी खतम हो में जो घड़के हेड होते हैं मुख्या होते हैं मैं नजर तो लाश्ट उनका होता है ना हम गलती करेंगे हमारे पिता जी उसको बचाएंगे अब कहां क्या हुआ कल दिन कोई कागजात गाइब हो जाता बोल देता इसी जगा परोस का जो आदमी है ना दो कदम पर परोस का आदमी यही गाइब कर दिया इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी चार दिवारी उपर करने के लिए तीन बार फंड आ चुका है दो बार कभी रंग जो भी उचित कारवाई हो अपने अस्तर से देख लिया जाए अब इसमें हम यह नहीं कहेंगा कि ऐसा होना चीए एक सवाल बताइए क्या चूरी होने की समभावना थी जिस तरह सब जिगर चूरी हो रहे बरतक बीच में है ऐसा चूरी लेकिन अगर रात भर नहीं देखता तो कुछ भी हो सकता है क्योंकि इसके अंदर चारदिवारी इतनी छोटी है जब कुट्ता गुश सकता है आदमी भी गुश के सोता है यहां पर रात में बारिस का समय है ठंडी का समय आता है यहां पर आदमी भी गुश के सोता है किसको मना करेंगा कोई इसमें क्या आता है अपने मन से हम काम करेंगे, जो काम मन में आया वही करेंगे, 80,000 रुपई आया, उस में से जो बंदर मौट करना है करके कहोनी कतम कर दिये, कहते हैं, हम लोग थक गए, हम लोग इंटरफेर नहीं करते हैं, क्योंकि हम लोग का बच्चा सिवियस्ती में प्रवेट इसकूल में परता है, ज्यादा इंटरफेर नहीं करते हैं, हम दिन में 50 बार इजर से उधर जाते हैं, क्योंकि हमारा दुकान है, घर भगल में है, 50 बार जाते हैं, सारा कहोनी देखते हैं, किस को किस को जाके बताएगा आदमी, क्या जरूरी पढ़ा, अपना खाके दूसरे का टंसल ल तो सरकारी नियमों के प्रोटोकॉल के ही अनुसार हमने विद्याले के बाहर ही आपको दिखाया विद्याले के अंदर की स्तती हलांकि जो है जो जितने भी विभागिया लोग कि कोई देखने वाला नहीं है नौ सिक्षक हैं लेकिन कोई भी जिम्मेदारी लेने को तयार नही बच्चों की जिन्दगी के साथ खिलवार हो सकता था ये आपको भी पता है और आप भी समझ रहे होंगे अब बरहाल देखना है कि इस मामले में कहां तक और कितनी कारवाई होती है कामरामन समझ जाके सार्थ मैं वरुन बाबूर